राम राम दोस्तों दोस्तों the Roman Reigns ने इंट्रोड्यूस किया The Rock को और उन्होंने कहा कि वे काफ़ी ज़्यादा गर्व महसूस कर रहे हैं The Rock को Bloodline का हिस्सा मानकर। जैसे ही रोमन रेंज ने कहा कि रॉक भी हैं Bloodline का पार्ट, रॉक एंट्री लेते हैं और वे आते ही सबकी क्लास ले लेते हैं। उन्होंने कहा कि कोडी क्राइज बेबी जो कि रोते रहते हैं, उन्होंने टॉयलेट में बैठ के इस रेसलमेनिया मेन इवेंट को फ्लैश कर दिया, जो कि biggest WrestleMania main event of all time होने वाला था। ये सारी चीज़ें उनके हाथ में थी, लेकिन उनको ये देखना था कि कोडी अपनी स्टोरी कैसे फिनिश करे। उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें अभी तक समझ नहीं आया कि कोडी की कौन सी स्टोरी है। पिछले रेसलमेनिया मैच में रोमन रेंज ने उन्हें हरा दिया था और अब उन्हें रीमैच चाहिए। रॉक इसको नहीं मानते। रॉक ने यह भी कहा कि वे अपनी पावर का पूरा इस्तेमाल करेंगे, वे पूरा इस्तेमाल करके रहेंगे और वे कोडी को एज अ लूजर ही रेसलमेनिया में वॉक करके छोड़ेंगे। दोस्तों, इस पर आपको क्या लगता है, क्या कोडी बन पाएंगे नए चैंपियन या रॉक अपने प्लान को एग्जीक्यूट करके कोडी को चैंपियनशिप से कॉस्ट कर देंगे? मिलते हैं अगले और वीडियो।